नमस्कार दोस्तों, एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की ये जो वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होने वाली है। फ्रेंड्स, आज मैं बात करूंगा कि फ्रेंड्स, जब भी किसी के मन में कोर्ट कचहरी का नाम आता है तो सबसे पहले उनके मन में ये सवाल आता है कि अरे भाई, कोर्ट और कचहरी के जो मामले होते हैं बहुत लंबे चलते हैं, अगर हम कोर्ट कचहरी जाएंगे तो जो मामला है बहुत लंबा चलने वाला है। इसलिए जो हर एक व्यक्ति है वो कोर्ट जाने से, कोर्ट कचहरी जाने से बचना चाहता है। हर एक पर्सन की यही कोशिश रहती है कि अगर हो सके कोई भी मामला हो, अगर कोर्ट कचहरी से बच सके तो बचें। फ्रेंड्स, इससे क्या होता है कि कई बार हमें अपने अधिकारों से भी वंचित होना पड़ता है। लेकिन फ्रेंड्स, क्या कभी किसी ने जानने की कोशिश की है कि जो कोर्ट कचहरी के मामले होते हैं इतने लंबे क्यों चलते हैं, जो कोर्ट कचहरी में कार्रवाई होती है वो इतनी लंबी क्यों खिंच जाती है? क्यों जो कोई भी केस होता है तीन साल, चार साल या पाँच साल तक कोर्ट में चलता रहता है। कोर्ट में किसी भी केस के इतना लंबे होने के पीछे कारण क्या है, क्या रीज़न है, और कैसे हम किसी भी केस में जो कार्रवाई है जल्दी करवा सकते हैं। अगर हमारा भी कोई कोर्ट केस चल रहा है या हम भी किसी केस में फंसे हुए हैं तो कैसे हम अपने केस में जो कार्रवाई है जल्द से जल्द करवा कर अपने केस को निपटा सकते हैं। ऐसे कौन से रीज़न है, ऐसे कौन से कारण हैं जिनको फॉलो करते हुए हम अपने कोर्ट केस में जल्दी से जल्दी कार्रवाई करवा सकते हैं और अपने जो कोर्ट केस का फैसला है वो जल्दी से जल्दी हम करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कुछ ऐसे रीज़न जिनकी वजह से हमारी कोर्ट में जो कार्रवाई है बहुत लेट हो जाती है, बहुत देरी से होती है, और ऐसे कुछ तरीके जिनको इस्तेमाल करके हम अपने कोर्ट केस में जो कार्रवाई है बहुत जल्दी करवा सकते हैं और अपने जो कोर्ट केस का फैसला है वो भी जल्दी से जल्दी करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की ये जो वीडियो है हर एक उस व्यक्ति के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है जिसका कोई भी कोर्ट में केस चल रहा है या कोई भी वो कोर्ट केस करने के बारे में सोच रहा है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखते रहें ताकि आप कोई भी जो महत्वपूर्ण जानकारी है वो मिस ना करें। और फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे आपको रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, उसे एक बार क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेके आऊँ तो उसके बारे में जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आपके फ़ोन पर आती रहे। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं कि जो कोर्ट केस में जो कार्रवाई होती है वो इतनी देरी से क्यों होती है। फ्रेंड्स, हालांकि जो शुरू से देखा गया है कि जो कोर्ट में केस चलते हैं वो काफ़ी लंबे चलते हैं और उनमें जो कार्रवाई होती है उन्हें होते होते काफ़ी समय लग जाता है। लेकिन सरकार ने समय समय पर बहुत ऐसे ऐसे सिस्टम डेवलप किए हैं जिनकी वजह से जो कोर्ट में कार्रवाई है, जो कोर्ट में केस हैं, उनको जो निपटारा है वो जल्दी से जल्दी हो सके। फ्रेंड्स, देखा गया है कि पिछले कुछ समय में अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन यानी कि एडीआर जो सिस्टम है वो काफ़ी डेवलप हुआ है। हम अपने ऐसे कुछ मामलों में कोर्ट गए बिना ही अपने जो मामले होते हैं वो एडीआर के समक्ष रख के मध्यस्थता या राजीनामा जो कॉम्प्रोमाइज़ के जरिए उनमें फैसला करवा सकते हैं, उन्हें निपटा सकते हैं, उन्हें ख़त्म करवा सकते हैं। लेकिन फिर भी अन्य मामलों में देखा गया है कि जो कोर्ट में कार्रवाई होती है उनमें काफ़ी समय लग जाता है, काफ़ी देरी हो जाती है। कोर्ट में कार्रवाई के देरी होने का मुख्य कारण है आप खुद, यानी कि पक्षकार, जिसने व्यक्ति ने कोर्ट में केस किया है, उसके अलावा उस व्यक्ति का जो एडवोकेट होता है, जो उसने एडवोकेट अधिवक्ता रखा होता है, उसके कारण कोर्ट में कार्रवाई में देरी हो सकती है।
या ऑपोजिट पार्टी या उसका वकील, उस कारण से कोर्ट की कार्रवाई में देरी हो सकती है, या इसके अलावा कोर्ट के द्वारा भी आपके केस में देरी हो सकती है। तो आइए फ्रेंड्स, सभी कारणों पर विस्तार से बात कर लेते हैं और जानते हैं कि कैसे आप अपने केस में कार्रवाई जल्दी करवा सकते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले जो देरी का कारण मैंने बताया वो आप खुद हैं। तो कई बार क्या होता है कि जब हम कोर्ट में कोई केस करते हैं तो हम हम अपने केस में एडवोकेट कर लेते हैं कि भाई हमारा केस लड़िए, और हम अपना जो केस एडवोकेट को देकर एकदम बेफिक्र हो जाते हैं, जैसे हम अपने केस में बिल्कुल इंटरेस्ट ही नहीं लेते हैं। ये सबसे बड़ा कारण है आपके केस में देरी होने का। आइए जानते हैं वो कैसे। आपका जो एडवोकेट होता है उसने आपका जो केस है वो कोर्ट में प्रेजेंट करना होता है, यानी कि जो एडवोकेट होता है वो आपके केस की प्रेजेंटेशन के लिए होता है, कोर्ट में आपका केस प्रेजेंट करने के लिए होता है। लेकिन आपके जो केस के फैक्ट हैं, आपके केस की बारीकियाँ हैं, आपके केस में क्या है, वो सभी आपको अच्छी तरह से पता होता है, ना कि आपके वकील को। फ्रेंड्स, इसलिए जब भी हम कोई नया केस करते हैं, एडवोकेट को देकर एकदम बेफिक्र हो जाते हैं, हम अपने केस में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं लेते हैं। शुरू शुरू में जब हम केस करते हैं तो हमारा कुछ इंटरेस्ट जो होता है हमारे केस में होता है, लेकिन कुछ समय के बाद जो हमारा ध्यान है, इंटरेस्ट है, वो बिल्कुल हट जाता है केस से, और हम अपने घरेलू कामों में, अपने घरे, अपने घरेलू कामकाज में इतने व्यस्त हो जाते हैं और हम और हम पूरी तरह से अपने केस के प्रति लापरवाह हो जाते हैं। ये एक बहुत बड़ी वजह है जिससे आपके केस में बहुत देरी होती है। क्योंकि फ्रेंड्स क्या होता है, जब जो पक्षकार है खुद ही अपने केस में ध्यान नहीं देता है तो उसका जो एडवोकेट होता है उसका भी ध्यान आपके केस के प्रति कम हो जाता है और वो भी आपके केस में ध्यान कम देता है। उसका नतीजा क्या निकलता है, एडजर्नमेंट पे एडजर्नमेंट। तो जो आपका एडवोकेट है वो अगर कोर्ट से एडजर्नमेंट लेगा, एडजर्नमेंट पे एडजर्नमेंट लेगा, तो आपका केस ऑटोमेटिकली डिले होता जाएगा और आपके केस का रिजल्ट आने में, नतीजा आने में, जजमेंट आने में भी काफ़ी देरी हो जाएगी। फ्रेंड्स, इसके लिए आपको क्या करना चाहिए कि जब भी आप कोई केस करते हैं, आपकी जो एक फ़ाइल होती है वो एडवोकेट के पास होती है आपके, और एक उसकी जो फाइल होती है आप अपने पास उसकी फ़ोटो कापी रखें और आप अपने केस की समय समय पर स्टडी करते रहें। आपके केस में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, आपकी केस की कब तारीख है, उस तारीख पे क्या हुआ, क्या आपकी तरफ से कुछ किए जाना है। मान लीजिए आपके केस में कोई एप्लीकेशन लगी है और जो नेक्स्ट डेट पड़ी है वो आपके रिप्लाई के लिए पड़ी है, आपके जवाब के लिए पड़ी है, तो आप अपने वकील से कंसल्ट कीजिए, अपने एडवोकेट से बातचीत कीजिए कि अपने वकील को बताइए कि आपने केस में आगे क्या करना है। अगर कुछ जवाब देना है तो आपके अपने वकील के पास बैठकर उसका जवाब तैयार करवाइए, आपके एडवोकेट की हेल्प कीजिए ताकि ताकि आपके एडवोकेट को भी लगे कि हाँ जो मेरा क्लाइंट है वो अपने केस के प्रति बहुत ध्यान दे रहा है, अपने केस में बहुत एक्टिव है, तो आपको जो एडवोकेट है वो भी आपके केस में उतने ही एक्टिव होगा, उतने ही एक्टिव होकर आपके केस में जो है काम करेगा। फ्रेंड्स, कई बार क्या देखा जाता है कि जो क्लाइंट होता है, यानी कि जो पक्षकार होता है, वो कोर्ट में जब तारीख होती है तारीख पर उपस्थित ही नहीं होता है, वो अपने केस के प्रति ध्यान ही नहीं देता है। और व्यक्ति बोलता है कि भाई मैं काम काज करूँ या कोर्ट के केस के प्रति ध्यान दूँ, मैं कोर्ट केस में पेश हूँ या अपने काम पर ध्यान दूँ। फ्रेंड्स, आपने अगर कोई केस किया है तो आपको उस केस के प्रति पूरा ध्यान देना ही पड़ेगा। अगर आप उस केस को जीतना चाहते हैं तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी।
फ्रेंड्स, जो कोर्ट में केस में तारीख पड़ती है वो लगभग दो ढाई महीने के बाद तारीख पड़ती है। अगर आपको कोई ज़रूरी काम पड़ जाता है तो भी तो आप अपनी ड्यूटी से, अपने काम से छुट्टी लेते ही हैं। इस प्रकार जो कोर्ट केस है वो भी एक ज़रूरी काम है, ज़रूरी काम से भी ज़्यादा ज़रूरी काम है, तो उसको तो उस पर भी आपको ध्यान देना बहुत ही आवश्यक है। तो इसलिए जब भी आपके केस की तारीख होती है, आप अपने काम से छुट्टी लेकर कोर्ट केस में अवश्य जाएं, पूरा ध्यान दें कि आपके केस में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। और अगर किसी कारण से आपका जो केस है उस पर तारीख पड़ रही है, एडजर्नमेंट एडजर्न हो रहा है आपका केस, तो उसका कारण जाने कि क्यों इस कारण से हमारे केस में तारीख पड़ी है, क्यों हमारा जो केस है एडजर्न हुआ है। यहाँ तक भी देखा गया है कि जो सिविल केस होते हैं उनमें जो पक्षकार होता है वो कोर्ट केस में पेश ही नहीं होता, चाहे तारीख पे तारीख पड़ती रहती है और जो पक्षकार होता है केस में पेश ही नहीं होता। इवन कि वो शाम को अपने एडवोकेट को फ़ोन करके पूछता भी नहीं है कि वकील साहब नेक्स्ट जो तारीख पड़ी है वो कितनी पड़ी है और किस लिए पड़ी है। वो सोचता है कि जो एडवोकेट है वो उनको खुद फ़ोन करेगा, बताएगा कि नेक्स्ट तारीख कौन सी पड़ी है। फ्रेंड्स, आपके एडवोकेट के पास आपका ही केस नहीं होता, आपके एडवोकेट के पास कई केस होते हैं और वो जो है हर एक केस में बिजी होता है, उसने हर एक केस में उतना ही ध्यान देना होता है जितना कि आपके केस पर। तो ये आपकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप अपने वकील को फ़ोन कीजिए, पता कीजिए कि आपका केस में कितनी तारीख पड़ी है और किस कार्रवाई के लिए पड़ी है। यहाँ तक भी देखने को आया है कि कोई क्रिमिनल केस में जहाँ पर जहाँ पर जो एक्यूज होता है उसको एग्जम्पशन देनी जो बहुत ज़रूरी होती है। अगर वो अगर वो किसी पेशी में कोर्ट में उपस्थित नहीं हो पाता, कोई कारण होता है, किसी खास कारण से उपस्थित नहीं हो पा रहा है, तो उसे एग्जम्पशन कोर्ट में देनी होती है कि मैंने इस कारण से मैं कोर्ट में आज उपस्थित नहीं हो पा रहा हूँ। लेकिन कई बार क्या होता है कि जो व्यक्ति होता है, जो एक्यूज होता है, इतना लापरवाह होता है, वो अपने वकील को, एडवोकेट को एक बार फ़ोन भी नहीं करता कि वकील साहब आज मैं इस कारण से कोर्ट में नहीं आ पाऊँगा, आप मेरी जो एग्जम्पशन है, एक हाजिरी माफ़ी की जो एप्लीकेशन है वो कोर्ट में लगा दीजिएगा। तो लोग इतने लापरवाह भी देखे गए हैं। फ्रेंड्स, अगर आप अपने केस में प्रॉपर एक्टिव होंगे तो जो जज साहब भी होते हैं वो भी देखते हैं कि ये फलाना व्यक्ति अपने केस में पूरा एक्टिव है, पूरा एक्टिव हो गए अपने केस में, अपने केस को लड़ रहा है। तो जज साहब के आगे भी एक अच्छा जो इंप्रेशन है वो आपका बनता है। तो जो जज साहब भी होते हैं वो भी उस केस में जल्दी से जल्दी कार्रवाई करके उस केस को निपटाने की कोशिश करते हैं। अगला जो कारण है आपके केस में देरी होने का वो होता है आपका एडवोकेट, जो आपने एडवोकेट चूज़ किया होता है। फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है, हम जल्दबाजी में कैसा एडवोकेट चूज़ कर लेते हैं जो कि आपके केस के लिए सूटेबल नहीं होता। अब मान लीजिए आपका कोई चेक बाउंस का केस हो तो आपको ऐसा एडवोकेट करना चाहिए जिसको चेक बाउंस के केस में महारत हासिल हो। अगर आपका कोई Matrimonial Dispute है तो आपको ऐसे एडवोकेट को अपना केस देना चाहिए या वो Matrimonial Dispute के जो केस होते हैं उनमें माहिर हो। अगर आपका कोई एम का केस है तो आपको जो आपका केस है ऐसे एडवोकेट को देना चाहिए जो M S M A C T के केसों में माहिर हो। इस प्रकार आपको चुनना है कि आपको जो एडवोकेट है वो कैसा होना चाहिए, वो सिविल केस में माहिर हो या आपका क्रिमिनल केस है तो क्रिमिनल केस में माहिर हो, उस एडवोकेट का एक्सपीरियंस कितना है, इस सभी बातें देख के आपको ऐसे एडवोकेट को केस देना है। नहीं तो फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि आपको जो एडवोकेट होता है वो सूटेबल नहीं होता है, उसे जिस प्रकार का आपका केस है उसमें इतनी महारत हासिल नहीं होती है, जो उस, उसको उसके प्रति इतनी नॉलेज नहीं होती है। उसका नतीजा क्या होता है, आपका जो एडवोकेट होता है वो आपका केस लंबा खींचता जाता है, लंबा खींचता जाता है और आपके केस में वो एडजर्नमेंट पे एडजर्नमेंट लेता जाता है, जिससे आपका केस काफ़ी लंबा चल जाता है।
तो ये भी एक मुख्य कारण है आपके केस का लंबा होने का। जो अगला कारण है वो है ऑपोजिट पार्टी और उसका वकील। क्या होता है कि जब भी कोर्ट में कोई केस चलता है तो एक पक्षकार मजबूत होता है और एक पक्षकार जो होता है वो थोड़ा कमज़ोर होता है। तो जो कमज़ोर पक्षकार होता है उसकी कोशिश यही रहती है कि जो कोर्ट केस है लंबे से लंबा चले और एडजर्नमेंट पे एडजर्नमेंट मिले। लेकिन मैंने जो पहले दो तरीके आपको बताए हैं कि आप खुद अपने केस पे एक्टिव हों, खुद अपने केस पे ध्यान दें और आप ऐसा एडवोकेट चूज़ करें जो जैसा आपका केस है उसमें महारत उसे हासिल हो, उस केस के लिए सूटेबल हो। तो जो विरोधी पार्टी या उसका वकील है वो अगर कोर्ट केस में एडजर्नमेंट लेना भी चाहेंगे, केस को लंबा खींचना भी चाहेंगे, तो भी अगर आप प्रॉपर एक्टिव होंगे तो उसके जो सभी हथकंडे हैं वो फेल हो जाएंगे, वो ऐसा नहीं कर पाएगा। हालांकि फ्रेंड्स पहले ऐसा होता था कि जो कोर्ट केस होते थे काफ़ी लंबे चले जाते थे, लेकिन अब जो क्या होता है कि जो जज होते हैं, जजेस को भी एक टारगेट मिलता है कि उन्हें हर सप्ताह में या हर एक महीने में इतने केसों का फैसला करना है, इतने केस निपटाने हैं, तो उन्हें भी अपने टारगेट्स पूरे करने होते हैं। तो अगर आप अपने केस में पूरे एक्टिव होंगे तो जज साहब के मन में भी ऑटोमेटिकली जाएगा ये व्यक्ति जो है अपने केस में पूरा एक्टिव है, जज साहब भी जल्दी से जल्दी आपके केस में कार्रवाई करके जो भी उसका उचित फैसला होगा वो जल्दी से जल्दी करेंगे। तो फ्रेंड्स ये कुछ ऐसे पॉइंट्स है जिनसे हम जान पाए कि जो कोर्ट केस की कार्रवाई में देरी होती है वो क्यों होती है, और अगर कोई आपका कोर्ट केस चल रहा है तो हम कैसे उसमें जल्दी से जल्दी कार्रवाई करवा सकते हैं और अपने जो कोर्ट केस का फैसला है वो जल्दी से जल्दी हम करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की ये वीडियो थी आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित हुई होगी, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो कृपया से लाइक और शेयर अवश्य कीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलें। जल्दी ही मिलता हूँ मैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक दीजिए मुझे इजाज़त, धन्यवाद।